हेलो मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, आज हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के very very most important question. अगर आप घर बैठकर MPPSC, एमपी पुलिस, महिला पर्यवेक्षक, पटवारी, एसआई भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, एमपी हाई कोर्ट, तो आप सभी हमारे इस लेक्चर को जरूर देखें। यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करा दिए जाएंगे बच्चों। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक आवश्यक सूचना। मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, आपके LUCKY SIR पढ़ाते हैं रोज रात को नौ बजे अनअकैडमी पर। आप सभी LUCKY SIR की क्लास को ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान, करंट अफेयर, सामान्य विज्ञान, मैथ्स, रीजनिंग आदि विषयों की तैयारी कराई जाएगी। क्लास को ज्वाइन करने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ, LUCKY SIR को अनअकैडमी पर फॉलो करें, आपको हमारी क्लास को नोटिफिकेशन मिल जाए। मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, अगर आप मध्य प्रदेश के टॉप एजुकेटरों से पढ़ना चाहते हैं, लाइव बैच अटेंड करना चाहते हैं तो Subscription जरूर लें। अगर आप एक साल का Subscription लेते हो तीन महीने अतिरिक्त मिलेंगे, दो साल का लेते हो चार महीने अतिरिक्त मिलेंगे। Subscription लेने के लिए Referral Code लगाना है LUCKYSIR। मेरे भाइयों बहनों, अगर आप अनअकैडमी का Subscription लेते हो, अनअकैडमी पे कोई सा भी बैच स्टार्ट होता है, किसी भी बैच को ज्वाइन कर सकते हो, किसी भी एजुकेटर की क्लास को, अतः आप सभी Subscription जरूर लें। Subscription लेने के लिए Referral Code लगाना है आपको LUCKYSIR। मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, Subscription लेने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, Subscription लिंक है, Subscription लें। Subscription लेने के लिए बच्चों Referral Code डालना है आपको LUCKYSIR। उपरोक्त हमारे प्लान है, कोई सा भी प्लान सिलेक्ट करें। मेरे भाइयों बहनों, अगर आप अनअकैडमी का Subscription लेते हो, कोई सा भी बैच ज्वाइन कर सकते हो, किसी भी एजुकेटर की क्लास को Subscription लेने के लिए बच्चों LUCKY SIR से संपर्क कर लें। मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी टेलीग्राम ग्रुप की लिंक है, आप सभी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। यहाँ पे आपको क्लास का नोटिफिकेशन, इंपॉर्टेंट पीडीएफ में नोट्स मिलेंगे। अब करते हैं आज की क्लास को स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर 22 है स्क्रीन पर, उम्मीद करते हैं आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। Very very most important question है, किस ग्रह की अल्पमत परिक्रमा अवधि होती है? यहाँ पे नोट कर ले, बुध यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। बुध की अल्प कल, आपकी परिक्रमा अवधि होती है अट्ठासी दिन, सबसे कम समय लगता है बुध को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पर, बच्चों नोट कर लें, आपके एग्जाम में आ सकता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 23, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। इत्र के निर्माण के लिए प्रारंभिक सामग्री के रूप में प्रयोग किए जाने वाले कोयले से प्राप्त उत्पाद हैं, कोई बताएगा? 23 का यहाँ पे करेक्ट आंसर किया होगा मेरे भाइयों बहनों, आपके एग्जाम में आ सकता है। Very very most important question है, आंसर जानते हैं आप, हमें कमेंट करके बताएंगे। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा आपका, कोलतार यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं आज का 24, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। Very very most important question है।
सम, समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसा बनता है? कोई बता सकता है समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब होता है कैसा? Twenty four very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। नोट कर लो मेरे भाइयों बहनों, यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट होगा, आभासी एवं प्रतिलोमित। यहाँ पे ट्वेंटी फोर का आपका यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। सॉरी यहाँ पे आपका सी बता दिया मैंने, डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, आभासी एवं ऊर्ध्ववर्षी। नोट कर लो यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं ट्वेंटी फाइव, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लो, very very most important question है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। ग्वालियर दुर्ग का निर्माण किस राजा ने करवाया था, कोई बताएगा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा। समय स्टार्ट होता है बच्चों आपका वो पंद्रह सेकंड का समय आप सभी के पास, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लें यहाँ पे सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, राजा सूरज सेन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, उम्मीद करते हैं मेरे भाइयों बहनों बच्चे यहाँ पर अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। किस किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है, किलों का रतन, किलों का सिरमौर। आंसर जानते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताएंगे। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, आप सभी के एग्जाम में आ सकता है, इस क्वेश्चन पे स्टार लगा लें, यहाँ पे नोट कर लें मेरे भाइयों बहनों, करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा आपका, ग्वालियर का किला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, नोट कर लें यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पे twenty seven, very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। अब्दुल शाह चंगल का मकबरा किस किले में स्थित है, कोई बताएगा। ट्वेंटी सेवन का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। Very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है, कोई भी बालक बालिकाएं गलत आंसर नहीं देंगे, नोट कर लो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा आप सभी का, धार का किला। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं ट्वेंटी एट, मेरे भाइयों बहनों आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, very very most important question है। निम्न में से कौन सा किला दुर्ग ग्वालियर, निम्नलिखित में से कौन सा किला शिवपुरी जिले में स्थित है, आपको बताना है शिवपुरी में कौन सा किला है, नरवर का, अजयगढ़ का, गिन्नौरगढ़, ओरछा। Question number twenty eight answer जानते हैं तो आप सभी हमें कमेंट करके बताओ। मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, आपके एग्जाम में आ सकता है, कोई भी बालक बालिकाएं गलत आंसर नहीं देंगे। ट्वेंटी एट का आंसर नोट कर लें मेरे भाइयों बहनों, ट्वेंटी एट का ए ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, यहाँ पे नरवर का किला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं ट्वेंटी नाइन, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, very very most important question है। मंडला दुर्ग का निर्माण किस राजा ने करवाया था, कोई बता सकता है? मंडला जो को मंडला का जो किला है, दुर्ग है आपका, इसका निर्माण किस राजा ने कराया? ट्वेंटी नाइन आंसर जानते हैं तो कमेंट करके बताओगे ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर क्या होगा। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, राजा नरेश शाह यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टी, कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। Very very most important question है बच्चों, आपके एग्जाम में आ सकता है। किस किले में 500 वर्ष पुराना तपेश्वर महादेव का मंदिर स्थित है? क्वेश्चन नंबर थर्टी स्क्रीन पे नोट कर लो मेरे भाइयों बहनों, यहाँ पे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, सभी छात्र एवं छात्राएं करेक्ट आंसर देंगे। यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, मंदसौर का किला यहाँ राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं इकतीसवां, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। Very very most important question है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है असीरगढ़ का किला बच्चों किस जिले में आता है? असीरगढ़ का, कोई बताएगा? क्वेश्चन नंबर स्क्रीन का इकतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर जानते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे नोट कर लें असीरगढ़ का किला कहाँ पर है, डी ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पर, इनमें से कोई नहीं, मतलब कहाँ पर असीरगढ़ का किला बच्चों आपका बुरहानपुर में है। कहाँ पर है आपका? बुरहानपुर में है असीरगढ़ का किला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पे, question number thirty two, very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है मेरे भाइयों बहनों, अगर एग्जाम में आ गया कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। Very very most important question, star लगा लें। गन्नौर का दुर्ग का निर्माण किस राजा की, किस राजा ने करवाया था? कोई बताएगा? क्वेश्चन नंबर स्क्रीन पर है थर्टी टू। उम्मीद करते हैं मेरे भाइयों बहनों यहाँ पर अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा आपका, नोट कर लें यहाँ पे उदय बर्मन, यहाँ पे महाराज उदय बर्मन, यहाँ पे सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दे थर्टी थ्री, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है उस स्क्रीन पर, उम्मीद करते हैं आप सभी करेक्ट आंसर देंगे, आपके एग्जाम में आ सकता है। राजा वीर सिंह देव बुंदेला ने किस दुर्ग का निर्माण करवाया था? मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, अगर आप आंसर जानते हैं तो हमें कमेंट करके बताएं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा, नोट कर लें। यहाँ पे ओरछा करेक्ट आंसर होगा आपका, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। अगर आपके एग्जाम में आता है कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर चौंतीस। उम्मीद करते हैं आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। आपका रायसेन के किले का निर्माण कब हुआ, कोई बता सकता है? क्वेश्चन नंबर चौंतीस का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? मेरे भाइयों बहनों यहाँ पे आंसर जानते हैं आप सभी कमेंट करके बताओगे, ठीक है। यहाँ पे नोट कर लो, डी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, सोलहवीं शताब्दी में रायसेन के किले का निर्माण हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं पैंतीसवां, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। सभी छात्र एवं छात्राएं, भाइयों बहनों बच्चे, यहाँ पर अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कोई भी गलत आंसर नहीं देगा।
किस किले दुर्ग में राज राजेश्वरी की स्थापना निजाम शाह द्वारा करवाई गई थी? क्वेश्चन नंबर पैंतीस। आंसर जानते हैं आप सभी, हमें कमेंट करके बताओगे पैंतीस का राइट आंसर क्या होगा। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा आपका, मंडला दुर्ग यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। उम्मीद करते हैं आप सभी यहाँ पे करेक्ट आंसर देंगे। Very very most important question है। यहाँ पर मंदसौर के किले का निर्माण किस राजा ने करवाया? क्वेश्चन नंबर छत्तीस का नोट कर लो, डी ऑप्शन करेक्ट होगा, अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, मैंने आपसे लगभग सोलह क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस किए। अब आप लोग हमें अपना स्कोर कमेंट करके बताएंगे आपने कितने सही आंसर दिए। मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र छात्राओं, भाइयों बहनों, अगर आपको हमारा पढ़ाना अच्छा लगता है बच्चों तो आप सभी आप सभी LUCKY SIR के वीडियो को लाइक करें और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं क्वेश्चनों का कलेक्शन कैसा लगा। अगर आप पहली बार हमारा लेक्चर देख रहे हैं तो LUCKY SIR की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद घंटी दबा दें जिससे कि आपको हमारी क्लास को नोटिफिकेशन मिल जाए। हम आपसे फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you, जय माता दी।